नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको Ration Card से जुड़ी बहुत ही खास जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमारे Ration Card के अंदर आने वाले समय में कौन से पांच बड़े चेंजेस होने वाले हैं। दोस्तों अगर आपके पास भी Ration Card है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास हो सकती है। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो का आप एंड तक जरूर देखिए। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा भी उठा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं कि वो कौन से पांच बड़े चेंजेस है जो आने वाले समय में हमारे Ration Card के अंदर होने वाले हैं। तो दोस्तों पहला जो बड़ा चेंजेस है वो ये कि अब हमारा Ration Card डिजिटल हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से हमारा एटीएम कार्ड या क्रेडिट कार्ड जो डिजिटल फॉर्म में मौजूद हैं, उसी तरह से अब Ration Card को भी डिजिटल करने की तैयारियाँ हो रही है और कई जगहों पर डिजिटल होने भी वाला है। तो आने वाले समय में हमारा Ration Card डिजिटल हो जाएगा ताकि इसका मिसयूज़ ना किया जा सके। दूसरा, इसके अंदर जो बड़ा चेंजेस होगा, इसमें अब हमें बायोमेट्रिक साइन देने की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि अब आपने देखा होगा कि आधार कार्ड के अंदर हमारे फिंगरप्रिंट और हमारे आंखों के स्कैन किया गया था, उसी तरह से अब Ration Card पे भी हमारे फिंगरप्रिंट लिए जाएंगे और जब भी आप राशन लेने जाएंगे राशन की दुकान पर तो अपना फिंगरप्रिंट आपको देना पड़ेगा। इससे ये होगा कि आपका जो मिसयूज़ होता था Ration Card का वो अब नहीं हो पाएगा। तीसरा जो बड़ा चेंजेस है कि अब आपके Ration Card की मॉनिटरिंग भी की जाएगी। दोस्तों जब हमारा Ration Card डिजिटल हो जाएगा तो इसका डाटा जो है सरकार बहुत आसानी से इकट्ठा कर सकती है कि किस Ration Card पर कितना राशन इशू किया जा रहा है या कि, किसको कितना राशन नहीं मिल रहा। तो इससे जो लोगों की शिकायत होती थी कि उन्हें पूरा राशन नहीं मिल रहा, तो अब उसकी मॉनिटरिंग सरकार सीधे कर पाएगी। दोस्तों अगला जो चेंजेस इसके अंदर होगा कि आधार कार्ड को इसके साथ लिंक करना हमें पड़ सकता है। दोस्तों क्योंकि आधार कार्ड हर ज़रूरी डॉक्यूमेंट के साथ लिंक है तो यहाँ पर भी आधार कार्ड को लिंक किया जा सकता है। तो दोस्तों अगला जो इसके अंदर चेंजेस होगा वो ये होगा कि हमें Ration Card को अपने दूसरे ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स के साथ लिंक करना पड़ सकता है। जिस तरह से आधार कार्ड को हर ज़रूरी जगहों पर हमें लिंक करना पड़ा है, उसी तरह से हमारे Ration Card को भी हमें लिंक करना पड़ सकता है और इसकी केवाईसी भी करनी पड़ सकती है। तो दोस्तों आने वाला समय जो है बहुत ही हाईटेक हो सकता है, तो इसीलिए हमारे Ration Card को भी अब हाईटेक बनाने की ज़रूरत है और इसके ऊपर तैयारियाँ भी शुरू हो चुकी हैं। तो दोस्तों आने वाले समय में Ration Card के अंदर पांच बड़े चेंजेस करने का मुख्य कारण यही है कि राशन और Ration Card से जुड़ी हुई जो धांधलियां हैं उनको रोका जा सके, उन्हें कम किया जा सके। दोस्तों क्योंकि लोगों की समय समय पर ये कंप्लेंट आती रहती है कि उनको राशन की दुकान वाले राशन नहीं देते, पर्याप्त राशन उन्हें नहीं दिया जाता जितना कि उन्हें मिलना चाहिए। तो इस तरह की धांधलियों को रोका जा सके और जो Ration Card का जो मिसयूज़ होता है उसे भी कम किया जा सके। और साथ ही साथ जब अभी हमारे पास एक राशन होता है तो अगर हम दूसरी स्टेट में जब शिफ्ट होते हैं तो हमें नए Ration Card की ज़रूरत पड़ती है या हमें उस स्टेट पर Ration Card बनवाना पड़ता है। लेकिन अब जब Ration Card डिजिटल हो जाएगा तो हमें किसी भी स्टेट में जाकर हम अपने पुराने Ration Card से ही राशन ले सकते हैं, क्योंकि हमारे सारे डॉक्यूमेंट उसी Ration Card के साथ लिंक हो चुके होंगे। तो दोस्तों ये बहुत ही बड़ा कदम होगा अगर आने वाले समय में ये पाँच चेंजेस हमारे Ration Card के अंदर हो जाते हैं तो। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपके कोई सवाल हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इसकी जानकारी मिल सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई लगातार वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।